नमस्कार, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sky chemistry classes में। आज की क्लास में देखेंगे NCERT chemistry 11th chapter 2 exercise number 2.1, 2.1 जो अभ्यास प्रश्न के रूप में पीछे दी हुई है उसकी बात हो रही है। 2.1 के अंदर फर्स्ट है, 1 ग्राम भार में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बतानी है। 1 ग्राम भार के अंदर इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? तो आपको पता है 9.1 गुणा दस की घात माइनस इकतीस किलोग्राम होता है एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान। एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान इतने किलोग्राम है, तो इसको यदि मैं ग्रामों में लिखूं तो ये हो जाएगा nine point one into ten to power minus thirty one. Kilogram को ग्राम में कन्वर्ट करते हैं तो 10 की पावर 3 से गुणा कर दो, ग्राम बराबर एक इलेक्ट्रॉन। तो इसको लिख सकता हूँ इकतीस माइनस प्लस थ्री, तो ये आ जाएगा नौ पॉइंट एक गुणा दस की घात माइनस अट्ठाईस ग्राम बराबर एक इलेक्ट्रॉन। एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना है? इतना है, यानी इतने द्रव्यमान में कितने इलेक्ट्रॉन है? एक इलेक्ट्रॉन। नौ पॉइंट एक गुणा दस की घात माइनस अट्ठाईस ग्राम में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर एक इलेक्ट्रॉन। तो एक ग्राम में उपस्थित, एक ग्राम में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक ग्राम में कितनी हो जाएगी? इसको मल्टीप्लाई कर दो एक से, तो ग्राम को और एक को इधर रख लो, इसका भाग दे दो, तो एक ग्राम में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या 9.1 बराबर हो जाएगी एक बटा नौ पॉइंट एक गुणा दस की घात माइनस अट्ठाईस और ये ग्राम। एक ग्राम में इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या हो जाएगी? इतने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, one upon nine point one into ten to power minus twenty eight electron. इसको अपन डिवाइड करते हैं तो ये आ जाता है 9.1, ये 10 की पावर प्लस की 28 हो जाएगी इलेक्ट्रॉन, और ये आ जाता है पॉइंट वन जीरो एट के लगभग into ten to power twenty eight. तो इसको मैं लिख सकता हूँ one point zero eight into ten to power twenty seven electron.
यदि दशमलव को दाईं ओर खिसकाते हैं तो घात माइनस की लगाते हैं, तो अट्ठाईस में से एक कम हो जाएगी माइनस की, सत्ताईस रह जाएगी। वन पॉइंट जीरो एट गुणा दस की घात सत्ताईस इलेक्ट्रॉन। दूसरा सवाल है, इसी का भाग है, एक मोल इलेक्ट्रॉनों के द्रव्यमान और आवेश का परिकलन करना। तो एक मोल इलेक्ट्रॉन का मतलब कितना होता है? एक मोल इलेक्ट्रॉन बराबर ये होता है छः पॉइंट जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस इलेक्ट्रॉन। इतने इलेक्ट्रॉन होते हैं एक मोल में। अब एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान, एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान आपको पता है नौ पॉइंट एक गुणा दस की घात माइनस इकतीस किलोग्राम, इतना होता है एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान। यदि एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान इतना है तो इतने इलेक्ट्रॉनों का द्रव्यमान कितना होगा? तो एक मोल इलेक्ट्रॉनों का द्रव्यमान कैसे ज्ञात करोगे? बराबर आ जाएगा इतने इलेक्ट्रॉनों का, एक इलेक्ट्रॉन का इतना, इतने इलेक्ट्रॉनों का कितना होगा, गुणा कर दो इलेक्ट्रॉनों की संख्या को एक इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान से। ये हो जाएगा छः पॉइंट जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस इलेक्ट्रॉन प्रति मोल या मोल इनवर्स, इलेक्ट्रॉन प्रति मोल इंटू इतने इलेक्ट्रॉन एक मोल में और एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान हो जाएगा नौ पॉइंट एक गुणा दस की घात माइनस इकतीस किलोग्राम प्रति इलेक्ट्रॉन। कैंसिल, मोल और केजी, केजी पर मोल में आ जाएगा, केजी प्लस में मोल माइनस में। ये दस की घात तेईस और आठ इकतीस, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, ये आता है fifty four point eight zero गुणा दस की घात माइनस आठ के जी पर मोल, ये आ जाता है। दशमलव को एक अंक बाईं ओर किसका होगे तो घात क्या आएगी प्लस की, तो ये हो जाएगा पाँच पॉइंट चार गुणा दस की घात माइनस सात किलोग्राम पर मोल। एक मोल का द्रव्यमान आ जाएगा ये, एक मोल इलेक्ट्रॉनों का द्रव्यमान। अब अगला सवाल है एक मोल इलेक्ट्रॉनों पर आवेश। अब एक मोल का मतलब छः पॉइंट जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश ये होता है one point six into ten to power minus nineteen coulomb एक इलेक्ट्रॉन पर। तो एक मोल इलेक्ट्रॉनों पर आवेश कितना हो जाएगा? एक मोल इलेक्ट्रॉनों पर आवेश, एक मोल में इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? छः पॉइंट जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस इलेक्ट्रॉन होते हैं प्रति मोल।
ई पर माइनस है वो इलेक्ट्रॉन के चिन्ह को बताता है, इतने इलेक्ट्रॉन प्रति मोल होते हैं। अब एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना है, तो इतने इलेक्ट्रॉनों पर आवेश ज्ञात करने के लिए क्या कर दो, इलेक्ट्रॉनों की कुल संख्या को एक इलेक्ट्रॉन के आवेश से गुणा कर दो। 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb प्रति इलेक्ट्रॉन, हर एक इलेक्ट्रॉन पर इतना चार्ज होता है। तो इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन प्लस माइनस कैंसिल, ये नीचे है वो ऊपर है, ये कुलाम रह जाएगा ऊपर पर मोल, मल्टीप्लाई कर दो, ये हो जाए छः पॉइंट जीरो दो दो गुणा एक पॉइंट छः गुणा दस की घात चार प्लस की तेईस प्लस के उन्नीस माइनस के चार बच जाएंगे, और कूलाम प्रति मोल, इतने कूलाम पर मोल हो जाएंगे। अब देखो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आता है nine point six three five two into ten to power four coulomb प्रति मोल। दस की पावर फोर को इससे गुणा कर दो, ये छियानवे हज़ार तीन सौ बावन कूलाम आ जाते हैं प्रति मोल। और इसको अपन लगभग लिखते हैं छियानवे पाँच सौ कूलाम, कितने मोल में, एक मोल इलेक्ट्रॉनों का आवेश। और छियानवे पाँच सौ को ही क्या कहते हैं, एक फेराडे कहते हैं। एक मोल इलेक्ट्रॉनों पर उपस्थित आवेश की मात्रा लगभग कितनी है, छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलाम है, और इसी को एक फेराडे के नाम से जाना जाता है।